राधे राधे, हरे कृष्णा। कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी परम मंगल में हो गए, स्वस्थ हो गए, अच्छे हो गए। वैसे तो हमने पाँच दिन के गणपति रखे थे, लेकिन मैं पाँचों दिन ब्लॉगिंग नहीं कर पाई क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी थी। गणेश जी की पूजा, अर्चना, वंदना, उनके लिए भोग बनाना लड्डू गोपाल को देखना, राधा अष्टमी की तैयारी करना, छोटी बेटी को देखना, आप लोगों के लिए वीडियो देखना, हस्बैंड को ऑफ़िस के लिए सब कुछ रेडी करना तो मैं इसमें इतना ज़्यादा बिज़ी हो जाती थी कि मुझे ब्लॉग बनाने का होश ही नहीं रहता था। तो ये गणपति बप्पा का भोग है तो ये है आलू मटर की सब्ज़ी, भिंडी की सब्ज़ी, मखाने की खीर, चटनी, मोदक और ये है पूड़ी। तो ये आज का भोग है गणपति बप्पा का। इन पाँच दिन में मैंने थोड़ा ही थोड़ा ब्लॉग बनाया। ये लास्ट फाइनल दिन का ब्लॉग मैं आप लोगों के लिए डाल रही हूँ, लेकिन इसके बीच बीच में वो ब्लॉग है जो मैंने बीच बीच में बना लिए थे। जब भी मेरे पास टाइम लगता था तब मैं बना लेती थी। तो अब गणपति बप्पा की विदाई का वक्त आ चुका था, अर्थात पाँच दिन गणपति जी को हो गए थे और गणपति विसर्जन का समय आ गया था। यहाँ पे स्टार्ट हो रही है पूजा और सिया के पापा यहाँ पे गणपति जी की आरती कर रहे हैं और ये देखिए सभी लोग ने गणपति जी की यहाँ पे विशेष तौर पे आरती पूजा वंदना कर ली। पाँच दिन गणपति बप्पा के साथ कैसे चले गए पता ही नहीं चला। गणेश जी आए और सिया ना बहुत बहुत ज़्यादा इन्जॉय करती थी। हमेशा आ, किसी कोई भी फेस्टिवल होता है ना तो ये बहुत इन्जॉय करती है और हम भी कोशिश करते हैं कि इसको हर फेस्टिवल पे साथ लेकर ही जाए, क्योंकि बच्चों में जो संस्कार होते हैं वो बचपन से डाले जाते हैं। तो वो कोई भी पूजा पाठ बहुत बहुत ज़्यादा इन्जॉय करती है। आप लोग देख पा रहे होगे इस समय पे भैया आरती कर रहे हैं और ये भैया को आरती करते देख इन्जॉय कर रही है, देख रही है कि आखिर भैया कर क्या रहे हैं और वो खुश हो रही है। मैंने कहा ना बच्चों में संस्कार बचपन से ही डाले जाते हैं। पूजा, सेवा, अर्चना, वंदना करते करते पता ही नहीं चला पाँच दिन कब बीत गए और बप्पा की विदाई का समय आ गया। जिस दिन बप्पा की विदाई थी उस दिन राधा अष्टमी भी थी और उसी दिन रात को मेरे को बहुत तेज़ बुखार आया। जब गणपति जी को हम विदा करके आए ना, उसके बाद इतना तेज़ बुखार आया कि वो अभी तक ठीक नहीं हुआ है। गणपति जी को विसर्जन करके आए उस दिन पूरी रात मेरे को गणपति जी की बहुत याद आई। रात को मैं गन्नू बाबा के बारे में ही सोचते सोचते सो गई और सुबह जब अर्ली मॉर्निंग में उठी तो मेरे को 103 बुखार था। फीवर को चेक वेक किया तो 103 था, उसके बाद डोलो खाई, कोई असर नहीं करा। उसके बाद 10 बजे डॉक्टर के पास गए और दवाई लेके आ गए। अब हाल फ़िलहाल में ऐसा चल रहा है कि जब भी हम दवाई खाते हैं तो बुखार उतर जाता है और फिर जब दवाई का असर ख़त्म होता है तो बुखार दोबारा से आ जाता है। आजकल फीवर बहुत ज़्यादा चल रहा है। डॉक्टर ने भी कहा है कि दो दिन का दवाई खा के देखो, अगर दो दिन तक आपको आराम नहीं मिला तो फिर दो दिन के बाद हम लोग क्या करेंगे कि आपको वो टेस्ट करने के लिए बोलेंगे। बुखार बहुत कपकपी दे के आता है। खैर ये तो छोड़ो, ये तो मेरी हुई पर्सनल बात। और आप कैसे हो कृपया करके मुझे ज़रूर बताओ।
राम राम हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम राम हरे हरे। हरे कृष्णा हरे Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram Ram Hare Hare
Hare Krishna Hare Krishna Krishna Ganpati Bappa Mangalmurti.
Krishna.
तिल के तेल में कितनी मिलावट आ रही है, ये आप देख रहे हो। ये हमने पंच जोत के लिए जलाए हुए हैं और इसमें से कितना काला काला निकल रहा है। इसको हमको घर के बाहर रखना पड़ा। इनफैक्ट पॉजिटिव वाइब्रेशंस के लिए हमने जलाया था और ऐसा लग रहा था कि घर में नेगेटिव वाइब्रेशंस आ गई। आपके साथ भी ऐसा होता है, आजकल बहुत ज़्यादा मिलावटी वाले तेल आ गए, बहुत ज़्यादा। और फिर यहाँ पे मैंने एडवाइस किया कि हम केवल और केवल एक चांदी के दिए में घी वाला दिया ही भगवान के सामने जलाएंगे और हम बस केवल घी वाला दिया ही भगवान के सामने जलाने लगे, क्योंकि तिल के तेल में इतनी मिलावट थी, इतनी मिलावट थी कि मैं क्या बताऊँ। और यहाँ पे भैया और मैं और हम सब थे, ए, ये गणपति जी पे हम लोग इंजॉय कर रहे थे। ये दिखा रही थी कि आज मैंने क्या पहना है। मुझे चिकनकारी कुर्ती लखनवी कढ़ाई की शुरू से ही बचपन से बहुत पसंद है, तो मैंने यहाँ पे चिकनकारी कुर्ती पहनी है लखनवी कढ़ाई के साथ। सिया अपने पापा के साथ इंजॉय कर रही है। और ये है गणपति बप्पा के शाम का भोग। शाम के भोग में हमने कढ़ी बनाया है, चावल बनाए हैं, आलू की सब्जी, मोदक और चटनी। पूड़ी का भोग हमने नहीं लगाया। वैसे तो गणपति बप्पा को पूड़ियाँ बहुत पसंद है, लेकिन सुबह सुबह हमने पूड़ी का भोग लगा दिया था, इसलिए शाम को हमने रोटी की लगाई। और अब बारी थी गणपति जी की विदाई की। तो सबसे पहले विदाई से पहले उनके ऊपर चावल डाले जाते हैं और चावल डाल के उनको हल्का सा हिला दिया जाता है। उसके बाद उनको उठाया जाता है और घर के घर के जो बाहर रख दिया जाता है। और जब उनको घर के बाहर रखते हैं तब उनकी एक आरती होती है, जैसे कि आप देख रहे होगे। मैं इस समय पे बहुत ज़्यादा परेशान थी। मैं क्या सभी होंगे, लेकिन ऐसा नहीं बोला जाता, इनसे ये नहीं बोला जाता बप्पा आप जाओ, ये बोला जाता है बप्पा अगली बरस जल्दी आओ। अब देखो पूरे पाँच दिन पनीत ने बिल्कुल भी गणपति बप्पा मोरिया नहीं करे, जाते जाते उन्होंने गणपति बप्पा मोरिया करा। और बप्पा अब जा रहे थे तो लिफ्ट से पहले भैया नीचे गए, हम लोग भी गए थे। उस दिन बारिश भी बहुत ज़्यादा हो रही थी। आपको दिखाती हूँ बप्पा के जाते के वक्त आंखों में इतनी उदासी छा रही थी ना कि मैं आपको बता ही नहीं सकती। ये एंड तक मैं उनको कैप्चर करती रही। बारिश बहुत ज़्यादा हो रही थी और अब हम उस स्थल पे आ गए थे। यहाँ पे बप्पा को हमें विदा करना था, अर्थात बप्पा का विसर्जन करना था। पहले तो बप्पा का विसर्जन नदी या तालाब में होता था, लेकिन अब पोल्यूशन की वजह से ये सब चीज़ें बंद कर दी गई हैं। अब बप्पा का जो विसर्जन किया जाता है तो वो एक विसर्जन केंद्र बनाया जाता है, उस पर बप्पा का विसर्जन किया जाता है। सिया अपने चाचा मामा जो भी हैं वो नीचे हमारे एक नेबर रहते हैं, हैं तो उनके साथ थी, क्योंकि बारिश बहुत हो रही थी इसलिए मैंने सिया को उनको पकड़ा दिया था। लास्ट में जाते जाते गणपति बप्पा की एक आरती और होती है, तो वही आरती हम लास्ट में जाते जाते कर रहे थे। आप देख रहे हो बारिश कितनी हो रही है और सिया आप इनके साथ इंजॉय कर रही थी भैया के साथ, और भैया भी सिया की बहुत ज़्यादा केयर कर रहे थे। और अब लास्ट आरती थी बप्पा की जो होनी थी, और लास्ट आरती होने के बाद बप्पा को फिर विदाई कर रहे थे। ये लास्ट आरती बप्पा की चल रही है और आंखें अभी से नम होने लगी हैं।
मतलब इतने दिन बप्पा हमारे साथ रहे, उनको हमने खाना खिलाया, पानी पिलाया, हमेशा उनके साथ रहे थे हम लोग, सुबह का खाना, शाम का खाना, और अचानक से बप्पा चले गए। हमारा तो ये फ़र्स्ट टाइम था क्योंकि हमने कभी गणेश जी रखे नहीं थे, फ़र्स्ट टाइम हम लोगों ने ये सब कुछ देखा था। और ये लास्ट में मैं सोचते हमेशा सुनती थी कि बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं, हो जाते हैं, और ये बात एकदम ट्रू थी। मैं खुद बहुत ज़्यादा इमोशनली फील कर रही थी।
गणपति बप्पा को आप देख रहे होगे, ये विसर्जन कराया गया है, कराया जा रहा है। एक बड़ा सा तालाब नुमा आकृति में कोई चीज़ बनाई गई है और वहाँ पे गणपति बप्पा को तीन से चार डुबकी लगाई जाती है। और उसके तत्पश्चात इस समय पे ना मैं बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गई थी, मेरी आंखों से इस समय पे आंसू निकलने लग गए थे। हमारे साथ जो दीदी थी, जस्सी दीदी, वो भी इमोशनल हो गई थी क्योंकि हम लोगों ने मिलके गणपति बप्पा की बहुत ज़्यादा सेवा करी थी। तो हम दोनों ही रोने लगे थे और दीदी तो कुछ ज़्यादा ही रोने लगी थी। दीदी मुझसे कह रही थी, देखो ये दीदी रो रही हैं। दीदी मुझसे कहती स्टार्टिंग तो तूने ही करी थी, लेकिन मैं क्या करूँ, मैं अपने आंसू रोक ही नहीं पाई थी।
नम आंखों के साथ हुआ गणपति जी का विसर्जन। और गणपति जी का जब विसर्जन हुआ ना तो ये देखिए बारिश हो रही थी बहुत तेज, ठीक है ना। तो देखिए पानी कहाँ पे गिरा, पानी यहाँ पे गिरा, सिंदूर आया पूरा नाक तक। नाक तक सिंदूर आना बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है, बहुत ही ज़्यादा शुभ, और ये बहुत शुभ संकेत भी बोला जाता है। अब गणपति जी का विसर्जन हो गया तो मैं आपको एक बहुत अच्छी बात बताती हूँ। जिस दिन हम गणपति जी को लेके आए थे ना, उसके बाद फर्स्ट डे हमने जिनकी सेवा स्टार्ट करी, सेकंड डे हमने कोई मन्नत नहीं मांगी, कुछ नहीं, सेवा स्टार्ट करी। सेकंड डे सेकंड डे मेरे हस्बैंड के पास इतना बड़ा एक कांटेक्ट आया कि मैं आपको बता नहीं सकती, मतलब अपने शब्दों में नहीं बता सकती कि मतलब काम बहुत अच्छे लेवल पे सेकंड डे he on the spot result मिलता, ऑन द स्पॉट रिजल्ट मिला। तो अगर तुम भगवान की सेवा भक्ति भाव से करते हो ना, तो भगवान आप पे अवश्य और अवश्य प्रसन्न होते हैं। अब मेरे पे ना बड़े सारे कमेंट्स आए थे कि दीदी आपके हस्बैंड कैसे राधा रानी को इतना मानने लगे, बरसाना वो शादी के बाद ही गए थे, तो आपने हमें बताया नहीं, उसकी वीडियो मैं कभी और बताऊंगी। फाइनली गणपति बप्पा मोरिया, मंगल मूर्ति मोरिया, अगले बरस दोबारा आना। राधे राधे, हरे कृष्णा, Hari Bol.